हेलो एवरीवन, जैसे कि सबको पता है कि पंजाब Master Cadre का पेपर आने वाला है, तो जो भी स्टूडेंट PHYSICS के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं नीचे कमेंट्स करते हैं कि हम कैसे पढ़ें। तो आज हम, आज से हम वन बाय वन मैं आपको सब्जेक्ट वाइज बताऊंगी कि किस टॉपिक में से कितना पोर्शन आपने पढ़ना है ताकि आपका Master Cadre क्लियर हो जाए। तो सबसे पहले हमारे पास टॉपिक आता है Electricity and Magnetism, ठीक है। तो सबसे पहले टॉपिक मैं डिस्कस कर रही हूँ Electricity and Magnetism, जिसमें भी दो पार्ट्स आएंगे हमारे पास, एक आएगा पार्ट इलेक्ट्रोस्टैटिक और एक आएगा मैग्नेटोस्टैटिक। तो इलेक्ट्रोस्टैटिक में आपको कौन सी चीज़ें पढ़नी चाहिए ताकि आपका कोई एक क्वेश्चन भी, एक सिंगल क्वेश्चन भी पेपर में ना छूटे। तो इलेक्ट्रोस्टैटिक में देखते हैं हमें क्या पढ़ना चाहिए। तो सबसे पहले आपको पता होना चाहिए वेक्टर्स और स्केलर्स में क्या डिफरेंस होता है। उसके बाद डाइवर्जेंस क्या होती है, ग्रेडियंट क्या होता है, कर्ल क्या होती है, स्केलर प्रोडक्ट क्या होता है, वेक्टर प्रोडक्ट क्या होता है, इनके बारे में पता होना चाहिए। इनमें से डायरेक्ट क्वेश्चन बनते हैं क्योंकि वन मार्क का क्वेश्चन है तो इनमें से ही क्वेश्चंस बनते हैं। उसके बाद सेकंड है फंडामेंटल थ्योरम ऑफ ग्रेडियंट, आपको डायरेक्ट रिजल्ट पता होने चाहिए, ठीक है। जो ये सेकंड पार्ट है fundamental theorem of gradient, Stokes theorem हो गया, डाइवर्जेंस थ्योरम हो गया, इनके डायरेक्ट रिजल्ट आपको पता होने चाहिए कि क्या-क्या होते हैं। उसके बाद हमारे पास थर्ड चीज आती है कूलम्स लॉ, ठीक है। ये हमें बताता है दो चार्जेस के बीच में फोर्स कितनी होगी, ये चीज आपको पता होनी चाहिए। उसके बाद हमारे पास गॉस लॉ आ जाएगा, ठीक है। इसमें इसकी एप्लीकेशन, इसका यूज करके हम इसकी एप्लीकेशंस फाइंड करेंगे। उसके बाद इलेक्ट्रिक, इस, इसी की एप्लीकेशंस कौन सी कौन सी करनी है, electric field due to point charge, due to wire हो गया, इन्फानाइट वायर, होलो स्फीयर की वजह से, सॉलिड स्फीयर की वजह से, कंडक्टिंग प्लेट की वजह से, नॉन कंडक्टिंग प्लेट की वजह से, इन सब के लिए आपको इलेक्ट्रिक फील्ड निकालनी आनी चाहिए, ठीक है। एक आप लोग ना, क्योंकि ये टॉपिक्स आपने कहाँ से करने हैं, ये आपने करने हैं ग्रेजुएशन की बुक में से, ठीक है। फर्स्ट ईयर में आप लोग पढ़ते हो Electricity and Magnetism, जिसकी, जिसमें ये आपको सारा कुछ मिल जाएगा, ठीक है। बट वहाँ पे ना जब आप सेकेंड चैप्टर कूलम्स लॉ पे आओगे, वहाँ पे आप इलेक्ट्रिक फील्ड निकालोगे। जैसे मान लो यही है होलो स्फीयर है, कंडक्टिंग, अ, अपने पास वायर हो गई, इसके आपने बहुत लंबे लंबे मेथड देखे होंगे। सबसे पहले गॉस लॉ आने से पहले सबसे पहला मेथड क्या होता है, सबसे पहला मेथड होता है कि वायर ली स्मॉल, पहले स्मॉल एलिमेंट के लिए फाइंड करेंगे, फिर इंटीग्रेशन फाइंड करेंगे। दस मिनट तो वो इंटीग्रेशन सॉल्व करने में लग जाते हैं। तो आपने वो चीज़ें स्किप करके, क्योंकि सारे रिजल्ट सेम निकलेंगे, किस लॉ ने निकाले थे, इस लॉ ने निकाल दिए, तो आपने इस लॉ को यूज़ करके इन सारे रिजल्ट को याद रखने की क्या क्योंकि अगर आप इस लॉ को कर गए तो दो तीन स्टेप्स का काम है, ठीक है, इन सब के रिजल्ट निकालना, ठीक है। तो इन सब की वैल्यूज़ आप इस लॉ से निकालोगे, वो लेंथी मेथड आपने नहीं करने हैं, ठीक है, इतना टाइम नहीं होगा पेपर में, तो उनको आप स्किप करोगे। उसके बाद आता है हमारे पास पोटेंशियल क्या होता है, पोटेंशियल एनर्जी क्या होती है, फिर उसके बाद पोटेंशियल का फॉर्मूला पता होना चाहिए, रिलेशन क्या होता है इलेक्ट्रिक फील्ड एंड पोटेंशियल में, जैसे E is equal to minus del of V. उसके बाद पोटेंशियल ड्यू टू होलोस्फीयर, ठीक है। अब जैसे आपने इलेक्ट्रिक फील्ड निकाली थी वैसे ही होलोस्फीयर, एक ना होलोस्फीयर और सॉलिड स्फीयर का आपको इलेक्ट्रिक फील्ड का ग्राफ पता होना चाहिए और पोटेंशियल का ग्राफ पता होना चाहिए, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, हर बार रिपीट हो रहा है, तो ये ध्यान रखना, ग्राफ याद रखना है कि कैसे बना है, ठीक है। अगर आपको इनसाइड आउटसाइड वो पता चल गया तो आप आराम से निकाल सकते हो। उसके बाद सॉलिड स्फीयर हो गया, dipole point charge means dipole की वजह से पोटेंशियल और इलेक्ट्रिक फील्ड आपको दोनों निकालने हैं, फिर पॉइंट चार्ज की वजह से पोटेंशियल कितना होगा ये पता होना चाहिए। उसके बाद फर्स्ट मैक्सवेल इक्वेशन, इस लॉ की, ठीक है, इस गॉस लॉ की आपको इंटीग्रल और डिफरेंशियल फॉर्म दोनों पता होना चाहिए। जो इसकी डिफरेंशियल फॉर्म है वो फर्स्ट मैक्सवेल इक्वेशन बनेगी। आपको तीन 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 चार पेपर्स हैं पिछले वाले उठा के देखना, फर्स्ट मीन्स चारों मैक्सवेल इक्वेशंस बार बार पूछी जा रही हैं, बार बार, तो फर्स्ट मैक्सवेल इक्वेशन यहाँ से निकली है, ठीक है, इस लॉ की डिफरेंशियल फॉर्म से निकली है। उसके बाद लैप्लास इक्वेशन हो गया, पॉइजन इक्वेशन हो गया, ठीक है। उसके बाद आएगा डायलैक्ट्रिक मटेरियल्स क्या होते हैं, कैपेसिटर्स में अगर डायलैक्ट्रिक मटेरियल रख दे तब क्या होगा। उसके बाद बाउंड्री कंडीशंस आएंगी इलेक्ट्रिक फील्ड एंड पोटेंशियल की। अब आपको ये चीज़ें याद रखनी है। तो मेन चीज़ क्या है, आपको डेरिवेशंस नहीं करनी है, इतनी लंबी लंबी जो आप बीएससी में पढ़ के आए हो वो चीज़ें नहीं करनी है, आप इनके इजी मेथड्स सीखने हैं इनके, ठीक है। जैसे सबसे पहले मैंने आपको बताया था कि आप करते हो इलेक्ट्रिक फील्ड निकालते हो वायर की वजह से, पहले स्मॉल लेंथ एलिमेंट लिया फिर उसको इंटीग्रेट, इंटीग्रेशन करने में ही दस मिनट चले जाएंगे, वो लेंथी मेथड नहीं करने हैं, ठीक है। तो इस लॉ को यूज़ करो। तो ऐसे आपने डेरिवेशंस को स्किप करना है, कॉन्सेप्ट पढ़ो, उनके result one by one learn करने की कोशिश करनी है। तो इलेक्ट्रोस्टैटिक में अगर आप इतनी चीज़ें कर लेते हो तो गारंटी है कि आपका एक भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट वीडियो में हम लेके आएंगे कि मैग्नेटोस्टैटिक में से आपको कौन से कौन से टॉपिक्स करने चाहिए। तो ऐसे हमारी electricity and magnetism कंप्लीट हो जाएगी। तो तब तक के लिए आप ग्रेजुएशन की बुक में से ये सारे टॉपिक्स पढ़ सकते हो, कोई और बुक कुछ भी उठाने की ज़रूरत नहीं है आप लोगों को, सिर्फ अपनी ग्रेजुएशन की बुक उठाओ, Electricity and Magnetism, वहाँ से ये चैप्टर्स रीड करो, ये ये टॉपिक्स आपने रीड करने हैं। मैं दोबारा बोल रही हूँ, डेफिनेशंस पढ़ो, रिजल्ट पढ़ो, डेरिवेशंस करने की ज़रूरत नहीं है, इतना आप अपना टाइम वेस्ट नहीं करना है। तो नेक्स्ट वीडियो में हम लेके आएंगे magnetostatic. Thank you so much.